नमस्कार दोस्तों, welcome to back एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल सिद्धपुर गा स्टडी में। और आज हम इस वीडियो में HP GK कवर करेंगे। ये class HP TET exam 2021, B Ed entrance exam. मैं कह सकता हूँ कि एचपी के सभी एग्जाम में HP GK पूछा ही जाता है, तो ये क्लास आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, आपको नई नई वीडियो इस चैनल पर मिलती रहेगी। प्लीज़ इस वीडियो में अंत तक जुड़े रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं थर्टी वन क्वेश्चन से। झांझर प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं, तो सिरमौर का है, शिमला का, किन्नौर का, चंबा का। तो झांझर जो कि प्रसिद्ध लोक नृत्य है तो ये चंबा का है। तो आइए अगला ऑप्शन देखते हैं, किन्नौर का कौन सा लोक नृत्य है। तो किन्नौर का राक्षस नृत्य, शंभ, कयांग, बाकयांग, जातरू कयांग, जापरो, ये सभी किन्नौर के हैं। और शिमला का जैसे गी, माला, बूरा, ठोड़ा, शोहारा, महासू, ये सभी शिमला के हैं। और सिरमौर के जैसे बिरसू, गिही, नाटी, रासा, जूरी, बुढ़ा, ये सभी सिरमौर के हैं। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट थर्टी टू, आर्यों द्वारा बोले जाने वाली भाषा थी, हिंदी थी, अंग्रेजी थी, या संस्कृत या अरबी। तो ये भाषा थी Sanskrit. Question number thirty three, Mahatma Gandhi हत्या केस का विचारण यहाँ हुआ था। तो कहाँ हुआ था? पीटर हॉफ में, समर हिल, चंडीगढ़ या दिल्ली। तो ये हुआ था पीटर हॉफ में, जो कि शिमला में है। Question number next thirty four, Kanshiram को पहाड़ी गांधी नाम किसने दिया था? तो कांशीराम को ये पहाड़ी गांधी नाम दिया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, जो कि जे एल नेहरू ऑप्शन होगा फर्स्ट। बाबा कांशीराम को वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में सरोजिनी नायडू ने इन्हें पहाड़ों दा बुलबुल की नाम की संज्ञा दी थी। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट थर्टी फाइव, कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ए चौधरी सरवण कुमार, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, राजीव गांधी, विवेकानंद। तो ये रखा गया है चौधरी सरवण कुमार, आंसर होगा A. Question number thirty six, Mirkula Devi मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो मंडी में है, चंबा में, कांगड़ा में या लाहौल स्पीति में? तो ये मंदिर स्थित है लाहौल स्पीति में। लाहौल स्पीति में जो मिरकुला देवी मंदिर है ये उदयपुर स्थान पर है। और एक लाहौल स्पीति में मिंदल देवी मंदिर जो कि देवी कोठी स्थान पर है, और ताबो मठ जो कि काजा लाहौल स्पीति में है, की मठ वो भी लाहौल स्पीति में है, गुरु घंटाल मठ ये भी लाहौल स्पीति में है। एक है शशयूर मठ जो कि केलांग ये भी लाहौल स्पीति में है। एक है दनकर मठ जो कि काजा लाहौल स्पीति में है। तो ये आपने याद रखने हैं। और कांगड़ा में जैसे वज्रेश्वरी मंदिर कांगड़ा में है, जैसे ज्वालामुखी मंदिर, फिर एक आता है नागनी माता मंदिर जो कि कांगड़ा जिला के नूरपुर में है। और चंबा में जैसे छतराड़ी मंदिर, फिर आते हैं लक्ष्मी नारायण मंदिर, हरिराय मंदिर, चौरासिया मंदिर, भरमौर, ये सभी चंबा में हैं। और मंडी में जैसे तारना देवी मंदिर मंडी में है, रिवालसर मंदिर, फिर आते हैं कामाक्ष मंदिर जो कि करसोग, रिवालसर, पंडोह, ये सभी मंडी में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, हिमाचल प्रदेश में पर्वतारोहण संस्थान स्थित है। तो कहाँ ये शिमला में है या कांगड़ा में या मनाली में या मंडी में? तो ये स्थित है मनाली में। Question number thirty five, Roerich art gallery स्थित है। तो कहाँ पर है ये? अंद्रेटा में है या चंबा में या नाहन में या नगर में? तो इसका आंसर होगा थर्टी एट का डी, नगर में, जो कि कुल्लू में है। और नाहन सिरमौर में है और अंद्रेटा जो कि पालमपुर। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, लिटन स्मारक स्थित है। तो ये कहाँ? नाहन में है या धर्मशाला में या कुफरी में या डी, इनमें से कोई नहीं। जो लिटन स्मारक स्थित है ये है नाहन में, जो कि सिरमौर में है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कांगड़ा किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो सुशर्मा चंद के द्वारा या घमंड चंद के द्वारा या संसार चंद या हमीर चंद? तो इसका आंसर होगा ए, सुशर्मा चंद। और जो संसार चंद थे इन्होंने शांतिपुर किले का निर्माण करवाया था। और जो हमीर चंद ने हमीरपुर की नगर की स्थापना की गई थी। तो question number next forty one, Kunju Chanchalo प्रसिद्ध लोकगीत हैं। तो ये सिरमौर का है या शिमला का या कुल्लू का या चंबा का? तो ये लोकगीत हैं चंबा का। Question number next forty two, Dodra Kwar क्षेत्र पड़ता है। तो ये कांगड़ा में पड़ता है या कुल्लू में या सिरमौर में या शिमला में? तो इस तो इसका आंसर होगा डी, शिमला में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, ज्वालामुखी मंदिर में पवित्र ज्वाला के ऊपर स्वर्ण छत्र गोल्डन हाउस किसके द्वारा भेंट किया गया है? तो ये मंदिर बहुत ही खास मंदिर है, इसे हिमाचल वासी सभी जानते होंगे, इसमें बहुत बहुत दूर से लोग आते हैं। तो ये इसका आंसर होगा वी अकबर। अकबर ने जो कि ये छत्र चढ़ाया था सोने का।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, कुल्लू में मलाना किसके लिए प्रसिद्ध है? तो विश्व में सबसे पुराना लोकतंत्र या ऋषि परशुराम का जन्म स्थान या ऋषि व्यास का ध्यान स्थान, या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर इसका आंसर होगा ए, जो मलाना है जो हिमाचल का भी सबसे पुराना लोकतंत्र है, तो इसका आंसर होगा A. Question number 45 next, किसके शासनकाल के दौरान पहाड़ी चित्रकला की कांगड़ा शैली अपने शिखर पर पहुंची है? तो ए हरिचंद, हमीरचंद, घमंडचंद या संसारचंद। तो ये शैली पहुंची गई थी संसारचंद के शासनकाल के दौरान। इसका आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर 46, किरग्राम किसका पुराना नाम था? तो कंडाघाट का था या नालागढ़ का था या नूरपुर या बैजनाथ? तो ये नाम था बैजनाथ का। और नूरपुर जो रियासत की स्थापक जो नूरपुर राज्य था इसकी स्थापना की गई थी जेठपाल के द्वारा। नालागढ़ जो कि इसका जो पुराना नाम था Handur. Question number next, Bhuri Singh संग्रहालय स्थित है तो ये कहाँ है? नाहन में है या चंबा में या कांगड़ा में या कसौली में? तो ये स्थित है चंबा में। क्वेश्चन नंबर 48, हिमाचल प्रदेश का जो प्रसिद्ध सूर्य मंदिर स्थित है तो कहाँ? ये मंडी में है या नीरथ में या नगर में या स्पीति में? तो ये नीरथ में है। तो नीरथ तो आपको पता होगा ये शिमला में है। क्वेश्चन नंबर 49, 84 मंदिरों का स्थान है। तो ये तो क्वेश्चन इजी होगा, आपको पता होगा। तो इसका आंसर है भरमौर। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, किस बौद्ध मठवासी का जन्म रेवालसर में हुआ था? पद्मसंभव का, महात्मा बुद्ध का, शाक्य मुनि का या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ए पद्मसंभव का। पद्मसंभव ये शिमला से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 51, लाहौल का हालदा उत्सव किसके सदृश है? तो होली के, दशहरा के, दिवाली के या रक्षाबंधन। तो इसका आंसर होगा दिवाली। दशहरा कुल्लू का है और होली सुजानपुर टीरा, पता होगा आपको। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, किस ब्रिटिश वायसराय ने अपनी पुत्री का नाम नाल देहरा इसकी प्राकृतिक सुंदरता पर मोहित होने के बाद रखा? Lord Ripon, Lord Lytton, Lord Dalhousie या लॉर्ड कर्जन। तो ये रखा था डी लॉर्ड कर्जन। तो इसका आंसर होगा D Lord Curzon. Question number 53, Losar उत्सव संबंधित हैं।
तो तिब्बती नव वर्ष से, दिवाली से, होली से, दशहरा से। तो इसका आंसर होगा ए तिब्बती नव वर्ष से। क्वेश्चन नंबर 54, हिमाचल प्रदेश में कौन सा स्थान पांडव रानी द्रौपदी की दाह संस्कार भूमि माना जाता है? तो A Tandi, B Udaipur, C Spiti, Kalpa. तो इसका आंसर होगा ए तांडी, तांडी जो कि लाहौल स्पीति में है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 55, हिमाचल प्रदेश के किस जिले ने अपने रुमालों के लिए ख्याति अर्जित की है? तो A Mandi, B Kangra, C Chamba, D Shimla. तो इसका आंसर होगा C Chamba. Question number next 56, Kangra चित्रकला शैली की मुख्य विषय वस्तु थी। तो ए प्राकृतिक दृश्य, बी राधा और कृष्ण की प्रेम कथा, सी रामायण के दृश्य, डी महाभारत के दृश्य। तो इसका आंसर होगा बी राधा और कृष्ण की प्रेम कथा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 57, गुरु गोविंद सिंह ने कभी भी यात्रा नहीं की। तो मंडी की तो की है, आपको पता होगा, नैना देवी हिल्स की भी की थी, पांवटा साहिब की भी की थी, तो लेकिन गुरु गोविंद सिंह ने धर्मशाला की यात्रा कभी नहीं की थी। Question number next 58 question, Renuka Tirth किससे संबंधित है? तो ए भगवान परशुराम, बी ऋषि व्यास, सी ऋषि वशिष्ठ या डी इनमें से कोई नहीं। तो 58 का आंसर होगा ए भगवान परशुराम। क्वेश्चन नंबर 59, हिमाचल वासी जो कि भारतीय हॉकी टीम का कप्तान था, जिसने टोक्यो में उन्नीस सौ चौंसठ ग्रीष्म ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था, तो ये थे, इसका आंसर होगा B Charanjit Singh. Question number इस वीडियो का लास्ट 60 क्वेश्चन, कौन सी विशिष्ट मनोरंजनात्मक गतिविधि अधिकांश पर्यटकों को शिमला जिले के रोड की तरफ आकर्षित करती हैं? तो ये करती हैं एंगलिंग, इसका ऑप्शन होगा सी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। चलिए thank you, जय हिंद, जय हिमाचल।